नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, इतिहास के कगार पर जाकर के खड़े हैं भारत के डी गुकेश, जिनकी लाइव रेटिंग जो है अगर हम उसको पूरे नंबर्स में गिने तो लगभग जो है वो हो गई है छब्बीस सौ निन्यानवे, मतलब two six nine nine. Round figure में नाइन एट पॉइंट सेवन में है वो जो है पूरा जो है अंक गिना जाता है और उस हिसाब से गुकेश की लाइव रेटिंग है टू सिक्स नाइन नाइन, मतलब सत्ताईस सौ के आंकड़े से सिर्फ एक अंक दूर। वो इतिहास जो इसके पहले सिर्फ Viswanathan Anand, कृष्णन शशिकिरण, पेटाला हरिकृष्णा, विदित गुजराती और अधिबन भास्करन ही आ, बना पाए हैं। और अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि 16 साल के अर्जुन जो है वो इतिहास बनाने की दहलीज पर जो है खड़े हुए हैं। आप देखते हैं कि बेल मास्टर टूर्नामेंट वो टूर्नामेंट खेल रहे हैं, क्या होगा आगे उसमें नजर रहेगी। आज इस आंकड़े पर पहुंचे कैसे, वो पहुंचे नोदिरबेक Abdusattarov, मतलब वर्ल्ड रैपिड चैंपियन को पराजित करते हुए गुकेश ने ये मुकाम जो है वो हासिल किया है। तो आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ इस मैच में। आ, गुकेश जो है इसमें ब्लैक पीसेस से खेल रहे थे। शुरुआत हुई E four C five, knight F three, knight C six, D four, C D four, knight D four, knight F six, E five, यहाँ पर नाइट सी थ्री के बाद ई फाइव, मतलब सिसिलियन पेलिकान स्वेशनिकोव वेरिएशन जो है यहाँ पर खेला गया। टॉप लेवल पर बहुत ज़्यादा खेला जाता हो ऐसा नहीं है, लेकिन डेफिनेटली यहाँ पर गुकेश जो है वो सरप्राइज के तौर पर इस चाल को यहाँ पर लेकर के आए। तो आगे देखते हैं क्या हुआ। उन्होंने खेला knight B D B five, D six. तो यहाँ पर नाइट डी फाइव वेरिएशन जो है उसका चुनाव किया Abdusattarov ने। Okay, knight into D five, into D five. अब यहाँ पर जो गुड मूव होती है वो होती है नाइट बी एट जाना। यहाँ पर एक वेरिएशन नाइट ई सेवन भी होता है जिसमें वाइट कई बार सी फोर खेलता है, और अगर आप इसमें गलत चाल चल दें, वैसे तो इसमें नाइट जी सिक्स और एफ फाइव अलग अलग लाइनें हैं, लेकिन अगर आप इसमें कोई गलत चाल चल दें, जैसे ए सिक्स आप सोचें इस घोड़े को पीछे भगा देते हैं तो क्वीन ए फोर आता है। अभी अगर आप मारेंगे घोड़े को तो हाथी मर रहा है, तो बिशप डी सेवन एक बहुत ही नेचुरल मूव लगता है, और नाइट डी सिक्स से चेकमेट का एक ट्रैप होता है ये। तो एक बार ना मेरे से लगा है ये ट्रैप, तो मुझे हमेशा याद रहता है, मैं जीता था ऐसे वाइट से मैच। <laughs> तो एक सिर्फ एक ट्रैप है। खैर मैच में नाइट बी एट खेला गुकेश ने, जो कि ज़्यादा बेहतर चाल है। ए फोर किया यहाँ पर Abdusattarov. अब अगर हम यहाँ पर डाटाबेस में जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि सबसे ज़्यादा जो लाइन खेली गई है, जो नेचुरल मूव है, वो है सी फोर। यहाँ पर आइडिया यहाँ पर वाइट का जो होता है वो ultimately A four, B four, A four और फिर वो सी फाइव वगैरह जो है वो पुश करना होता है, और वाइट के लिए ये प्लान होता है, जबकि ब्लैक जो है वो क्वीन साइड से खेलने की कोशिश करता है। इन्होंने ए फोर पहले किया, ओके, तो यहाँ पर गुकेश ने खेला bishop E seven, bishop E two, castle castle दोनों साइड से, और एफ फाइव अप करता है यहाँ पर ब्लैक। अच्छा, मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमने लाइन देखी है, जो हम जानते हैं कि अगर आप अपोनेंट एफ फाइव करें तो वाइट तुरंत एफ फोर करके उसको आगे आने से रोकता है। और यहाँ पर जो है ब्लैक कई बार जो है पॉन को ई फोर बढ़ देता है, कई बार थोड़ा वेट करता है, ये ये चलता रहता है। लेकिन Abdusattarov ने यहाँ पर जब एफ फाइव आया तो उसको रोकने का कोई प्रयास नहीं किया एफ फोर वगैरह, उन्होंने बी फोर खेला, मतलब वो किंग साइड खेलना चाह रहे थे। ओके, गुकेश ने एक बार ए सिक्स किया, इस घोड़े को पीछे की तरफ धकेला और फिर एफ फोर बढ़ दिया, क्योंकि अपोनेंट ने यहाँ पर एफ फोर नहीं किया तो उसका फायदा लिया। अब इसका फायदा थोड़ा सा ब्लैक को क्या मिलने वाला है कि ये एक तो ये बिशप जो था वो खुल जाएगा यहाँ से, स्पेस एडवांटेज मिल चुका है, तो कभी भी एफ थ्री वगैरह का थ्रेट जो है वो हो सकता है। ए फाइव किया यहाँ पर Abdusattarov ने, और अब उनकी तैयारी जो थी वो बिल्कुल क्लियर थी कि उनको सी फोर सी फाइव की तैयारी यहाँ पर करनी है। ठीक है, बिशप एफ फाइव, सी फोर किया यहाँ पर वाइट ने। So now knight D seven, knight B one आते हैं, क्योंकि इसको यहाँ से कुछ खास कर नहीं पा रहा था तो उसको री मतलब एक नया लोकेशन देने की कोशिश रहेगी। बिशप एफ सिक्स, यहाँ पर बिशप जी फोर खेला और लाइट कलर के इस बिशप को एक्सचेंज करने की कोशिश की, आ, क्योंकि आप देख सकते हो कि ये बिशप वाइट के लिए बैड बिशप है, क्योंकि उसका ये पॉन जो है वो लाइट कलर पे है। Bishop into G four, queen G four and now E four with the discover attack. अब यहाँ पे ना व्हाइट को जो हल्का सा मुझे लगता है यहाँ पे ऑलरेडी ब्लैक जो है वो स्लाइड बेटर हो गया था, उसका रीजन ये था कि आप देखिए कि व्हाइट के जो पीसेस हैं वो अभी भी स्टार्टिंग पोजीशन पर हैं, एक तो नंबर एक, दूसरा ब्लैक की पॉन्स जो ये जो दो पॉन है ये काफ़ी कमाल के लग रहे हैं। और के थ्री की निकाला उन्होंने एक अच्छे तरीके से, तो bishop E five, knight D two, तो लगातार मोहरों को लेकर के आना शुरू हो गया यहाँ पर। नाइट एफ सिक्स, क्वीन पर अटैक, क्वीन ई टू, और यहाँ पर एफ थ्री जो है एक प्रकार से, जिसको मुझे ऐसा लगता है कि क्वीन ई टू चल के उन्हें उकसाया एक प्रकार से गुकेश को कि आप करो F three. Okay, F three, यहाँ पर pawn into F three, now G into F three भी तो रुक आ रहा है, तो उन्होंने खेला नाइट एच फाइव, ये पॉन सेक्रीफाइस किया यहाँ पर गुकेश ने। Knight into E four, queen H four. अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि ब्लैक के पास जो है वो पांच पॉन है, जबकि यहाँ पर सात पॉन है यहाँ पर व्हाइट के पास अभी फिलहाल। बट ब्लैक के पास जो पीसेस हैं, जो नाइट एच फाइव पे है, क्वीन एच फोर पे है, बिशप ई फाइव पे है, ये पीसेस जो है वो काफ़ी खतरनाक लग रहे हैं और खासतौर पे रुक भी गेम में आ सकता है। सो नाइट जी थ्री खेला यहाँ पर व्हाइट ने। नाउ रुक ए ई एट, तो गुकेश ने जो पॉन सेक्रीफाइस किए हैं बदले में उनके जो सारे मोहरे हैं वो जबरदस्त जो है परफॉर्म कर रहे हैं। तो दोस्तों ये बात हमेशा याद रखिए कि आ, सबसे ज़्यादा जो चीज़ महत्वपूर्ण है शतरंज में किंग की सेफ्टी के बाद वो आती है पीसेस की एक्टिविटी, मतलब आपके मोहरे खेल कैसे रहे हैं ये सबसे ज़्यादा मायने रखता है, और वो यहाँ पर गुकेश दिखाते हुए रुक डी वन खेला यहाँ पर इन्होंने। So now bishop F four, एक्सचेंज करते हुए गुकेश ने क्या किया कि वो जो डार्क स्क्वायर पर कंट्रोल है उसको और बेहतर करने की कोशिश की। Bishop E three, so now rook F six, rook D four खेला यहाँ पर वाइट ने, सो now रुक एच सिक्स। तो ऐसा लग जरूर रहा था कि ऐसा देखने में लगता है कि मतलब अगर आप इंजन विंजन में लगाओगे तो पोजीशन लगेगी तो इक्वल सी लग रही है, लेकिन आप देख सकते हो कि साफ तौर पर प्रेशर जो था वो वाइट के ऊपर था क्योंकि उसका राजा थोड़ा यहाँ पर कमजोर है। ओके, क्वीन डी टू हुआ यहाँ पर और जी फाइव किया ब्लैक ने, मतलब गुकेश फुल फ्लैश अटैक के लिए गए। नाउ रुक ई फोर, ये रुक ई फोर और एफ ई फोर के बाद ऐसा लगा कि पोजीशन जो है वो लगभग इक्वल हो गई है और पोजीशन ठीक लग रही है। उसका रीजन ये था कि भाई भले राजा पे अटैक है लेकिन नाइट यहाँ पे है, बिशप यहाँ पे है, क्वीन जरूरत पड़ने पे आ सकता है, रुक भी इस रैंक के आसपास है, तो एकदम से ऐसा कुछ मात हो जाए ऐसा ऐसा कुछ नहीं नजर नहीं आ रहा था। ओके, किंग एफ वन खेला उन्होंने। अच्छा यहाँ पर ना जैसे इन्होंने खेला bishop into G three black ने, अगर आप सोचो जैसे क्वीन एच टू वगैरह आ जाए तो वो ब्लंडर है क्योंकि bishop F four, G F four, queen F four के बाद ये वाइट के लिए विनिंग पोजीशन आ जाएगी। ओके, तो उन्होंने यहाँ पे किंग एफ वन पे पहले मारा bishop G three, pawn into G three, queen into E four. इसके बाद आप देखिए तो अब पॉन जो है वो यहाँ पर देखिए वाइट के पास जो है वो छः पॉन है और ब्लैक के पास जो है यहाँ पर पाँच पॉन है, लेकिन पोजीशन लगभग लगभग अब इक्वल के आसपास हो गई। King G one, knight G four खेला, so now queen D three, queen E five खेलता है यहाँ पर ब्लैक। सो क्वीन ई फाइव से अब उनको जो है क्वीन अंदर आ सकता है यहाँ पे कहीं पे। इस पर्टिकुलर पोजीशन पे एक्चुअली मैं uh, यहाँ पर आप देखो कि नाइट जी फोर पे जाने के बाद एच टू के ऊपर भी जो है एक अटैक जो है वो लगना जो है वो शुरू हो गया। तो नाइट जी फोर पे क्वीन डी थ्री, पहले तो क्वीन को फोर्स किया कि हटो नहीं तो एक्सचेंज हो सकते हैं, queen E five. So now इन्होंने खेला क्वीन डी फोर जो कि एक ब्लंडर थी। अच्छा ये बार दो बार ये चाल रिपीट हो गई। अच्छा यहाँ पे ये भी बता दूं मैं कि जैसे मान लीजिए कि क्वीन डी फोर की जगह यहाँ पे जो सही चाल हो सकती थी वो थी बिशप डी टू। बिशप पीछे हट जाता अगर तो सब कुछ बन जाता, क्योंकि ये जो क्वीन है ये रुक के सपोर्ट पे अब यहाँ पर एक्सचेंज के लिए अवेलेबिलिटी जो है इसकी हो जाती है। अच्छा अगर यहाँ पे black rook into H two मार भी दे तो बिशप सी थ्री, क्वीन पे अटैक, क्वीन ई सेवन और क्वीन डी फोर के बाद ये मैच बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन सकता था, मतलब दोनों साइड से बहुत जोरदार अटैक हो सकता था। तो उन्होंने खेला क्वीन डी फोर। तो अच्छा एक मूव तक तो पता नहीं लगा, दोनों ने रिपीट किया queen F five, queen D three, queen E five, queen D four, but इसके इमीडिएटली बाद गुकेश ने सही मूव ढूंढी और वो थी क्वीन एफ फाइव। अब प्रॉब्लम यह है कि ये क्वीन भी अंदर जा रहा है ज़रूरत पड़ने पर, और, और यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्वीन ऊपर अंदर की तरफ आ रहा है। और फिलहाल यहाँ पर आप देखिए तैयारी नहीं है इस क्वीन और रुक के कॉम्बिनेशन के एक्सचेंज करने के लिए आपके सामने आया जा सके। तो क्वीन डी थ्री खेला एंड नाउ यहाँ पर गुड मूव थी, गुकेश ने ढूंढ ली नाइट इंटू ई थ्री।
क्वीन इंटू ई थ्री मारा। So now queen B one check, king G two, queen C two check, king F one, queen, अगर क्वीन एफ टू वगैरह जाएंगे तो रुक एच टू आ रहा है, किंग जी वन जाएंगे तो क्वीन इंटू एच टू आ रहा है। तो उन्होंने खेला किंग एफ वन, रुक एफ सिक्स, किंग की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, queen B one check, king D two and now यहाँ पर किंग एफ एट, ये इंपॉर्टेंट मूव था ताकि खुद के ऊपर कोई चेक वेक जो है वो ना आए। किंग सी थ्री किया यहाँ पर, बट रुक एफ वन अंदर आ गया, क्वीन ई टू खेला, लेकिन जी फोर ये गुड मूव था ताकि रुक को जो है यहाँ से एक्टिवेट किया जाए। अ, उन्होंने खेला king D four, so now rook D one check, king C three जाता है, क्वीन सी वन चेक, और इसके बाद जो है रिजाइन कर दिया Abdusattarov ने, क्योंकि आप देख सकते हो अगर आप क्वीन वगैरह बीच में लाते हो तो क्वीन इंटू जो है यहाँ पर रुक जो है वो मर जाएगा, तो पोजीशन काफ़ी ख़राब हो चुकी थी। और अगर किंग बी थ्री वगैरह जाता है तो रुक डी टू के बाद जो है वो गेम बचेगा नहीं। तो एक बेहतरीन जीत गुकेश की। इस जीत से गुकेश जो है उन्होंने कमाल करते हुए अपनी रेटिंग को, लाइव रेटिंग को जो है पहुंचा दिया है 2699, जो कि बहुत ही ऐतिहासिक है। बिल मास्टर्स में अभी उनको काफ़ी सारे मुकाबले खेलने हैं और उम्मीद यही है कि जिस तरह से वो खेल खेल रहे हैं, आ, शायद कल खबर आ सकती है, कल या परसों एक दो दिन में खबर आ जाएगी कि गुकेश ने 2700 रेटिंग जो है उसको क्रॉस कर लिया, उस बैरियर को जो है वो तोड़ दिया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद दोस्तों।